नमस्कार बच्चों बच्चों, आज का हम विशे लेंगे क्रिया क्रिया किसे कहते हैं? जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का वोध हो उसे क्रिया कहते हैं जैसे मीना बच्चे को पढ़ाती है रीना गाना गा रही है इन दोनों वाक्यों में पढ़ाती है, का रही है, क्रियाई है क्रिया के दो भीद हैं सकर्मक्रिया, अकर्मक्रिया सकर्मक्रिया, सकर्मक्रिया किसे कहते हैं? जिन वाक्यों में क्रिया का करम हो उन्हें सकर्मक्रिया कहते हैं जैसे किसान हल चला रहा है, दिव्या नृत्या कर रही है इसमें किसान और दिव्या करता है, हल और नृत्या करम है, चला रहा है और कर रही है, क्रिया है बच्चों, इसमें हल और नृत्या करम है, इसलिए इसे सकर्मक्रिया कहते है अब आती हैं अकर्मक्रिया अकर्म क्रिया किसे कहते हैं? जिन वाक्यों में क्रिया के साथ कर्म नहीं होता, उसे अकर्म क्रिया कहते हैं, जैसे राम पढ़ रहा है, गीता सोर ही है, इसमें राम और गीता करता है, पढ़ रहा है और सोर ही है, क्रिया है, बच्चों इसमें कर्म नहीं है, इसलिए इसको अक अब आप घर पर रहकर जो मैं अभ्यास कारे दे रही हूं इसका अभ्यास कीचे और घर पर ही सुरक्षित रहें धन्यवाद